दिक्तर घरों में प्रसिद्ध वनस्पती घीया डालडागी का इस्तिमाल अगर आपने भी किया हया करते हैं, तो एक बार यह जान लेकि यह बंदा कैसे हैं, बच्पन में आपके घरों में डालडागी आपने जरूर देखा होगा, इसे वनस्पती घी कहा जाता है और असल मा पर भी ताड के जाड की तस्वीर होती थी, गाय का घी काफी महगा भी होता है, तो एक गाय का घी मंखन से बना जाता है, अलांकि देशी घी महगा होने के कारण, कई लोग मार्केट में मिलने वाले तरह तरह के सस्ते डालडे घी या वेजटेबल ओयल का इस्तिमाल करते हैं लेकिन आज के समय में ज्यातर लोग जागरुक हो चुके हैं और अपनी हैल्थ को लेकर काफी conscious रहने लगे हैं इसलिए डालडा घी भी मिलावट और हानी को देखते हुए बहुत कम लोग इसका इस्तिमाल करते हैं लेकिन कुछ समय पहले डालडा घी ने वेजटेबल ओयल को इस तरह परशलित किया कि वेजटेबल ओयल को डालडा के नाम से ही जाना जाने लगा और उस समय डालडा घी की खूब बिकरी हुई क्योंकि डालडागी दिखने में विल्कुल डेसी घी के जैसा लगता था लेकिन आज के समय में बहुत ही कम लोग ऐसे हैं जो डालडागी का इस्तिमाल करते हैं तो चलिए दोस्तों जानते हैं आखरी डालडागी फैक्टरी में बनता कैसे है वेजिटेबल ओयल बनाने के लिए मेंली ताड के बीजिया पाम सीड का इस्तिमाल किया जाता है सबसे पहले ताड के बीजो को अलग किया जाता है अब इन बीजो को चन्नी की मदद से अलग किया जाता है जिस से इनके छिलके अलग हो जाते हैं तो इन सभी फलों को गरम पाने में उबा लिये जाता है ताकि थोड़े से नरम हो सकें ताकि इसका तेल निकाले में आसानी हो अगले स्टेप में इन सभी को इस पाउरफुल ग्राइंडर में ग्राइंड किया जाता है और अब अच्छे से ये पिस चुके हैं अब इन सभी को एक बरतन में इकटा कर लिये जाता है और इसे ही प्रेशर मशीन में डाल कर उस पर प्रेशर अपलाई किया जाता है जिससे कि इसमें लगे पाइप से दीरे-दीरे पाम ओयल बाहर निकने लगता है और वही कच्चा पाम ओयल तयार हो चुका है अब इस पाम ओयल को इस मशीन में डाल कर रिफाइन के जाता है जिसमें इसमें मोजूद और शुद्धियों को अलग कर लिये जाता है तो पाम ओयल रिफाइन हो चुके हैं तब ये पाम ओयल घी जेसा मतलब ठोस हो जाता है जिसे कि आपने अभी इस प्रोसेस में देखा तो फाइनली अभी डालडा घी तयार हो चुका है तो अब कुछ इस प्रिकार से अलग-अलग पैकेट में देथा कंटेनर्स में पैक कर दे जाता है तो आपको बता दें कि डालडागी घरों में अब खाना बनाने में बहुत कम ही इस्तेमाल किया जाता है तो दोस्तो हमें कमेंड में जरूर बताएगा क्या हमें तेल का यूज़ खाना बनाने में करना चाहिए आज की वीडियो में बस इतना ही धन्यवाद अजिए पान बनाने में जरूर आपको बटाएगा